हेलो, स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम लेटेस्ट करंट अफेयर्स से रिलेटेड 50 क्वेश्चंस कवर करेंगे, जो सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, ये वीडियो सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। लास्ट में क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आपको कमेंट करना है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता? ऑस्ट्रेलिया टीम ने जीता। फाइनल मैच जो खेला गया था वह भारत और ऑस्ट्रेलिया टीम के बीच में खेला गया था, जिसमें ऑस्ट्रेलिया विजेता है और भारत देश की टीम उपविजेता है। इसकी मेजबानी भारत देश ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स कौन बनी है? बहत्तरवीं मिस यूनिवर्स कौन बनी है? सैनिस प्लासियोस बनी है। ये बिलोंग करती है निकारागुआ कंट्री से। नेक्स्ट है, किसी एक विश्व कप संस्करण में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? विराट कोहली ने बनाया है। नेक्स्ट है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? विराट कोहली ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रेस दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? यह 16 नवंबर को मनाया जाता है। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस देश के साथ किया गया? भारत और श्रीलंका के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया जा रहा है? यह गोवा में किया जा रहा है। कौन सा संस्करण चल रहा है? चौवनवा। नेक्स्ट है, यूनेस्को ने हाल ही में भारत के किस शहर को संगीत का शहर घोषित किया? ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, संगीत का शहर घोषित किया है ग्वालियर को। ग्वालियर मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है, किस मंत्रालय ने व्यापक डिजिटल विज्ञापन नीति 2023 को स्वीकृति दी है? सूचना और प्रसारण मंत्रालय। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नया सदस्य देश कौन सा देश बना है? वह है चिली, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का नया सदस्य। नेक्स्ट है, बाल विज्ञान महोत्सव का उद्घाटन किसने किया? ये इसका उद्घाटन किया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। महिला हॉकी एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी का टाइटल किसने जीता? भारत देश ने। महिला हॉकी एशियाई चैंपियनशिप 2023। नेक्स्ट है, गंगा उत्सव के सातवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? इसका आयोजन किया गया नई दिल्ली में। हाल ही में किस क्षेत्र में गेको की नई प्रजाति की खोज की गई? पश्चिमी घाट में। गेको क्या है? एक प्रकार की छिपकली है। नेक्स्ट है, फाइड महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल भारत की किस चेस खिलाड़ी ने जीता? यह आर वैशाली ने जीता है। फाइड महिला ग्रैंड स्विस 2023 का टाइटल। भारत के सू, मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए आंसर होगा यहाँ पर हीरालाल सामरिया। याद रखिएगा, हीरालाल सामरिया मुख्य सूचना आयुक्त हैं।
नेक्स्ट है, वनडे क्रिकेट में सचिन के शतकों की बराबरी किस बल्लेबाज ने की? विराट ने। ठीक है, सचिन ने 49 बनाए थे, विराट ने भी 49 शतक लगाए हैं। नेक्स्ट है, साल 2025 में चौबीसवीं एशिया तीरंदाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? बांग्लादेश करेगा साल 2025 में। नेक्स्ट है, विश्व क्रिकेट इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? ये बने हैं एंजेलो मैथ्यूज। नेक्स्ट है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का टाइटल खिताब किस टीम ने जीता है? पंजाब ने जीता है। याद रखिएगा, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 का टाइटल यह दिया जाता है क्रिकेट फील्ड में। नेक्स्ट है, हाल ही में वेस्टइंडीज के किस खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की? सुनील नरेन ने। राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस 2023 की थीम क्या है? Ayurveda for one health. World food India 2023 के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किसने किया? पीएम नरेंद्र मोदी ने। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ मोबिलिटी एंड माइग्रेशन एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किया? इटली। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे हाल ही में दूसरे रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दीनानाथ राजपूत को। चुनाव आयोग ने चुनावी साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ समझौता किया है? शिक्षा मंत्रालय के साथ। अगला सवाल है, राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? देखिए, राष्ट्रीय विधिक सेवा दिवस जो है 9 नवंबर को मनाया जाता है। अगला सवाल है, association of mutual funds in India के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? वेंकट नागेश्वर चलसानी को। अगला सवाल है, गोवा में आयोजित राष्ट्रीय खेलों में 200 पदकों का आंकड़ा पार करने वाली पहली टीम है महाराष्ट्र की टीम। एशिया शूटिंग चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 50 मीटर राइफल 3P event में किसने स्वर्ण पदक जीता है? ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने। ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, भारत के किस स्टेडियम के आ, किस स्टेडियम में महान क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया? वानखेड़े स्टेडियम में। साल 2023 के ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज से किसे सम्मानित किया गया? नंदिनी दास को सम्मानित किया गया है। याद रखिएगा, ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tata power renewable energy limited के नए सीईओ और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? दीपेश नंदा को। Tata power renewable energy limited के सीईओ और एमडी बने हैं ये। फीफा पुरुष विश्व कप 2000, देखिए आगे की बात हो रही है 2034 आपसे पूछा है, इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? सऊदी अरब करेगा, याद रखिएगा 2034 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेखिका नंदिनी दास को किस पुस्तक के लिए ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया? याद रखिएगा, courting India, England, Mughal India and the origins of empire, इस पुस्तक के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है लेखिका नंदिनी दास को। ठीक है, किस पुरस्कार से याद रखिएगा? ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 से। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन टेनिस में किस खिलाड़ी ने पेरिस मास्टर्स का खिताब अपने नाम किया है? नोवाक जोकोविच ने। अगला सवाल है, वनडे विश्व कप इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बने हैं ग्लेन मैक्सवेल। किस राज्य सरकार ने हाल ही में प्रोजेक्ट डॉल्फिन को लागू करने का आदेश जारी किया है? तमिलनाडु राज्य सरकार ने। अगला सवाल है, भारत और अमेरिका के बीच टू प्लस टू विदेश और रक्षा मंत्री स्तरीय संवाद का आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में। ठीक है, याद रखिएगा, भारत और अमेरिका के बीच में टू प्लस टू विदेश और रक्षा मंत्री स्तरीय संवाद का आयोजन। नेक्स्ट है, भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? फरीदाबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड फिलोसफी डे 2023 इस वर्ष कब मनाया गया? यह 16 नवंबर को मनाया गया वर्ल्ड फिलोसफी डे 2023 में। सहारा समूह के संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है? ये थे सुब्रत रॉय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के किस जहाज को सेवामुक्त कर दिया गया है? संग्राम को। हाल ही में भारत के महासर्वेक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? हितेश कुमार एस मकवाना को। अगला सवाल, भारत ने हाल ही में कम दूरी की किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया? प्रलय का। यह कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। केंद्रीय जांच ब्यूरो के संयुक्त निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? वी चंद्रशेखर को। अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने हाल ही में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए राज्य की पहली निर्यात प्रोत्साहन नीति को मंजूरी दी है? महाराष्ट्र राज्य सरकार ने। अगला सवाल है, राष्ट्रीय जन सहयोग एवं बाल विकास संस्थान ने किस शहर में पोषण भी पढ़ाई भी कार्यक्रम का आयोजन किया? इंदौर शहर में। अगला सवाल देखिएगा, आईसीसी ने हाल ही में किस देश के क्रिकेट बोर्ड को निलंबित कर दिया है? श्रीलंका के क्रिकेट बोर्ड को। भारत में प्रतिवर्ष बाल दिवस कब मनाया जाता है? 14 नवंबर को मनाया जाता है बाल दिवस। ब्रिटेन के नए विदेश मंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? डेविड कैमरन को। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान कौन थे जिन्होंने हाल ही में कप्तानी से इस्तीफा दिया है? बाबर आजम ने।
चलिए आज के वीडियो में इतना ही। पचास महत्वपूर्ण प्रश्न हमने कवर किए हैं। लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा है मैंने आपसे, जिसका आंसर आप कमेंट करिएगा। देखिए क्वेश्चन है, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता? इसका सही उत्तर क्या होगा आपको कमेंट करके बताना है। और यहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ें कमेंट करके बता सकते हैं कि फाइनल मैच जो खेला गया था यह किस स्टेडियम में खेला गया था, किन दो टीम के बीच में खेला गया था। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर देना। हमारे चैनल पर आपको इसका पीडीएफ बिल्कुल फ्री मिलेगा, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जा रहा है, लेकिन शुरुआत के दस हज़ार बच्चों के लिए बिल्कुल फ्री है, आपको यह भी ध्यान देना है। ठीक है, तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा ताकि इस वीडियो पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे बिल्कुल फ्री पीडीएफ का फ़ायदा उठा सकें। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू.